मित्रों, पति मांगता है ये एक चीज तो तुरंत देने के लिए झट से हो जाए तैयार, लेकिन वो चीज ऐसी क्या है ये जानने के लिए बने रहे हमारे साथ वीडियो में बिल्कुल अंत तक। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से हमारे इस YouTube चैनल पे। दोस्तों, आचार्य chanakya बहुत बड़े अर्थशास्त्री और नीतिकार थे। आज भी उनकी नीतियों का पालन लोग करते हैं। chanakya से राजा महाराजा भी शिक्षा ग्रहण किया करते थे। आपको बता दें, आज के समय में भी लोग आचार्य chanakya की नीतियों का उपयोग अपने जीवन में करते हैं। उनकी बात लोग आगे बढ़ाने की सलाह देते हैं। दोस्तों, आचार्य chanakya ने पति पत्नी और दाम्पत्य जीवन पर भी कई विचारों का वर्णन किया है। उन्होंने बताया है कि गृहस्थ जीवन में खुशियां तभी आएंगी जब पति और पत्नी दोनों एक दूसरे के साथ खुश रहेंगे। इसके लिए दोनों को संतुष्ट रहना बेहद जरूरी है। दोस्तों, पत्नी को पति की कुछ चीजों का ध्यान रखना चाहिए। अगर पति अपनी पत्नी से इन चीजों की मांग करता है तो पत्नी को बेझिझक पूरी करनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी एक चीज के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले कृपया आप इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो चलिए बताते हैं उस चीज के बारे में। मित्रों, वो चीज है प्रेम की चाह को पूरा करें। दोस्तों, आचार्य chanakya कहते हैं कि पति और पत्नी के बीच प्रेम का बरकरार होना बहुत जरूरी है। कई बार ध्यान न देने पर रिश्तों में दरार आ जाती है। ऐसी स्थिति में पत्नी को अपने पति पर ध्यान देने की जरूरत है। अगर आपस में प्यार नहीं होगा तो बहुत बार लड़ाई झगड़ों की स्थिति बनी रहती है। इसीलिए पत्नी को हमेशा अपने पति के प्रति प्रेम जाहिर करना चाहिए, हर संभव प्रयास करना चाहिए कि रिश्तों में परेशानी ना आए। इसीलिए पति को चाहत प्रेम की हो तो उसे प्रेम से संतुष्ट करना पत्नी का कर्तव्य होता है। अब दोस्तों, आइए दो कारण आपको बताते हैं कि महिलाएं क्यों बनाती हैं गैर मर्दों के साथ शारीरिक संबंध। मित्रों, नंबर एक है सेक्स में असंतुष्टि। दोस्तों, कई बार महिलाएं अपने पति के साथ संबंधों से संतुष्ट नहीं होती। इस बात को वह खुलकर कह नहीं पाती, जिसकी वजह से वह बाहर की ओर भागती हैं और गैर पुरुषों के साथ संबंध बनाने से बिल्कुल भी नहीं चूकती हैं। और दोस्तों, दूसरा कारण है सेक्स के बारे में अल्प ज्ञान। मित्रों, सेक्स के मामले में पुरुषों की मानसिकता अजीब होती है। पुरुष अक्सर स्त्री के साथ संबंध बनाते समय स्वयं सेक्स का पूरा आनंद लेना तो चाहती हैं, जबकि वह कभी यह जानने की कोशिश नहीं करता जिसकी वजह से वह खुश नहीं रह पाती और अन्य पुरुषों से यह संतुष्टि पाना चाहती है। और मित्रों, नंबर तीन है अकेलापन। मित्रों, कई बार पति के साथ ना होने की वजह से वह अकेलापन महसूस करती है। कई बार पार्टनर काम के सिलसिले में देश से बाहर होती हैं। पार्टनर के अकेलेपन को दूर करने के लिए वह बाहर सहारा ढूंढती है। और मित्रों, नंबर चार है, सबसे अहम कारण है अयोग्य लड़का लड़की का विवाह। मित्रों, आज भी बहुत सारे गांव में छोटी उम्र की लड़की की शादी बड़े उम्र के आदमी से कर दी जाती है। माँ बाप लड़की की शादी करके सोचते हैं कि उनके सर का बोझ उतर गया, लेकिन वे यह नहीं जानते कि इस तरह की शादी किसी लड़की के लिए कितनी घातक है। शादी के बाद वह ऐसे मर्द के साथ खुश नहीं रह पाती क्योंकि वह उसकी मनसाओं को संतुष्ट नहीं कर पाता, ना ही दोनों की सोच मिलती है। ऐसे में महिला का किसी और पुरुष की ओर आकर्षित होना लाजमी है। और मित्रों, पांचवा और सबसे अहम कारण है शादी समान उम्र में ना होना। दोस्तों, किसी भी लड़की की शादी समान उम्र के लड़के से ना करना एक बहुत बड़ी समस्या है। लड़की की शादी चाहे छोटी उम्र के लड़के से हो या अधिक बड़े उम्र के लड़के से, दोनों ही स्थिति में लड़की ही परेशान होती है। अयोग्य शादी के कारण पुरुष को तो सेक्स से संतुष्टि मिल जाती है, लेकिन स्त्री को सेक्स से संतुष्टि नहीं मिलती। स्त्री को सेक्स संतुष्टि न मिलने के कारण स्त्री दूसरे पुरुष के साथ संबंध बनाने पर मजबूर हो जाती है। तो मित्रों, हमारा आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोस बस यहीं तक था। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोज के साथ। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस।